हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Easy Bankers चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, अगर आप Bihar post matric scholarship का फॉर्म फिलअप किए हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का कमेंट आ रहा था कि सर मेरा रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट में नाम आ चुका है लेकिन अभी तक पेमेंट नहीं हुआ है। इसका रीजन हम लोग डिस्कस करेंगे, इसके पीछे क्या रीजन है, क्या रीजन है कि आपका अभी तक पेमेंट नहीं हुआ है। और एक स्टूडेंट का कमेंट था कि सर जो बीसी कैटेगरी का हम स्टूडेंट्स है और मेरा दोस्त भी बीसी कैटेगरी का है, लेकिन दोनों का पेमेंट जो है वह अलग अलग आया है। इसका भी हम लोग रीजन देखेंगे। आपका मेंटेनेंस फी क्या होता है, कंपलसरी फी क्या है, और जो आपका पेबल अमाउंट जो बन रहा है वह क्या होता है, वो भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं यह वीडियो। आपको गूगल पर जाके सर्च करना है P M S online dot B I H dot N I C dot in, तो आपको Bihar post matric scholarship का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको तीन लिंक गिवन रहता है, एक होता है रेडी फॉर पेमेंट, एक है लिस्ट ऑफ एनालाइज स्टूडेंट, एक है आपका वेरीफाई योर एप्लीकेशन स्टेटस। आपको पहले क्लिक कर लेना है रेडी फॉर पेमेंट पे। ठीक है, ready for payment partial list पे जो आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपको ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको मेंशन है कि keep your Aadhaar link with bank account and keep your bank account active. अगर आपका बैंक अकाउंट में आधार से लिंक नहीं है और चाहे आपका बैंक अकाउंट एक्टिव नहीं है तो आपका पैसा जो है पेंडिंग रह सकता है। ठीक है, इसीलिए आप जो है अपना बैंक अकाउंट को केवाईसी जरूर करवाएं अगर आप केवाईसी नहीं करवाए हैं तो। ठीक है, और यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि जो भी स्टूडेंट्स का पैसा रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट में आ चुका है, उनका जो पैसा जो है खाते में नहीं गया है, इसके पीछे आपका रीजन जो है वह रीजन यह है कि जो, जो भी स्टूडेंट का रेडी फॉर पेमेंट में नाम आ गया, इसका मतलब हुआ कि बिहार गवर्नमेंट के तरफ से यानी पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के तरफ से आपका टोकन जनरेट हो गया है। टोकन का मतलब हुआ कि आपको जितना पैसा देना है उतना पैसा जो है बैंक को भेज दिया गया है। ठीक है, अब बैंक पे आपका डिपेंड करता है कि बैंक आपको कितने दिन में खाते में पैसा भेजती है। ठीक है, आपको बैंक के रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है। अगर आपका एसबीआई है, पीएनबी है, सेंट्रल बैंक है, आपको बैंक पे रिस्पॉन्स करता है। कोई बैंक जो आपका दो दिन में ही पैसा भेज देती है, कोई बैंक आपका पाँच दिन लगा देती है। ठीक है, तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आपका रेडी फॉर पेमेंट में नाम आ गया है तो आपको पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन के अंदर ही जो आपके खाते में पैसा चली जाएगी। ठीक है, तो इस लिस्ट में जो स्टूडेंट का नाम नहीं रहता, इसका मतलब उनका वेरिफिकेशन चल रहा है। अगर उनको फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या कोई भी स्टेज पे जाके फंसा हुआ है, बहुत दिन से पेंडिंग है, तो आप post matric help at the rate Gmail dot com से संपर्क कर सक, कर सकते हैं। और जो भी आपका S C S T student है और उनका सेशन इक्कीस से बाईस है तो उनको जो है चालीस परसेंट ही पैसा बिहार सरकार दे रही है। अगर आप, अगर उनका इनकम जो है अढ़ाई लाख तक है, अगर उनका इनकम जो है अढ़ाई लाख से लेके तीन लाख के बीच है तो उनको सौ परसेंट पैसा जो है बिहार गवर्नमेंट दे रही है। तो हम लोग इसमें देख लेते हैं कि आपका maintenance fee, compulsory fee, payable amount क्या होता है। तो आपको यहाँ एकेडमिक ईयर सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे हम ऑल रहने देते हैं। आपको होम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, होम डिस्ट्रिक्ट हम लोग मुजफ्फरपुर इसमें ले लेते हैं। आप जो भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग मुजफ्फरपुर सेलेक्ट कर लिए, कैटेगरी भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑल आने दिए हैं। इंस्टीट्यूशन से नेम भी चेक कर सकते हैं, आप कॉलेज वाइज भी देख सकते हैं। हम लोग यहाँ ऑल आने देते हैं और देखते हैं इसमें ये जो आपका मेंटेनेंस फ़ी जो आपका सेम स्टूडेंट्स को अलग अलग आ रहा है कैटेगरी का, वो भी हम लोग इसमें देख लेते हैं, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट कि जो भी आपका एस सी स्टूडेंट्स है उनका जो रजिस्ट्रेशन जो है आपका एन एस पी पोर्टल पर लिया जा रहा है, ठीक है। अगर बिहार गवर्नमेंट आपको चालीस परसेंट ही पैसा दे रही है तो जो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है, वो आपको हंड्रेड परसेंट पैसा देगी अगर आप एन एस पी के थ्रू क्या करते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ओपन होगा। मेन आपका होता है कि आधार कार्ड से जो है बैंक का केवाईसी इम्पोर्टेंट है, वह रहना चाहिए, तभी आपका पैसा जो है वह जल्द से जल्द आपके अकाउंट में फॉरवर्ड कर दिया जाता है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे जो है केवाईसी मतलब आधार कार्ड से ही जो है पैसा वह ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है। ओपन हो रहा है, नेटवर्क स्लो होने के कारण जो है लेट लग रही है।
यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे मुजफ्फरपुर का खुला है, यहाँ पे कोई बीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स है, या एकेडमी के उनका उनका उन्नीस है, ठीक है। ये आपका हाई स्कूल के स्टूडेंट्स है तो यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे आपका पेबल कंपलसरी फी है, ठीक है, छः सौ चालीस रुपया। कंपलसरी फी का मतलब होता है कि जो आपका कॉलेज में आप पैसा पेड किए हैं, मतलब आप एडमिशन में दिए हो, जो आप फॉर्म फिलअप होता है उसमें दिए हो, या आप रजिस्ट्रेशन कराए हो, वो आपका कंपलसरी फी होता है। एक आपका होता है मेंटेनेंस फी। मेंटेनेंस फी कहने का मतलब होता है कि आपको जो बिहार गवर्नमेंट है वह रेंट के लिए देती है, एकोमोडेशन के लिए, फूड के लिए, डोमेस्टिक बिल होता है, बुक, ट्रैवल, जो भी इसका मेंटेनेंस होता है उसके लिए जो आपका मेंटेनेंस फी दिया जाता है, ठीक है। तो मेंटेनेंस फी समझ गया क्या होता है, बुक हो गया, ट्रेवल हो गया, डोमेस्टिक बिल हो गया, रेंट हो गया, एकोमोडेशन हुआ, इसके लिए दिया जाता है। और जो आपका कंपलसरी फी होता है या आपका जो है, जो भी आप कॉलेज में अमाउंट पेड करते हैं रजिस्ट्रेशन में, फीस में, फीस के थ्रू, वह जो है आपका कंपलसरी फी हुआ। अब पेबल अमाउंट हो गया कि आपको दोनों को ऐड करके पैसा दिया जाता है। अगर आपका कंपलसरी फी 640 है और मेंटेनेंस फी 1760 है तो आपको चौबीस सौ रुपया जो है बिहार गवर्नमेंट देगी, ठीक है। ये आपका समझ गए होंगे कि कंपलसरी क्या होता है, मेंटेनेंस क्या होता है, पेबल अमाउंट क्या होता है। तो कैटेगरी वाले बोल रहे हैं कि जो डिफरेंट क्यों है, तो यहाँ पे आप देखें कि जो भी जैसे ही यहाँ पे देखिए एगो बीसी कॉलेज के बीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, ये सीतामढ़ी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से क्या कर रहे हैं, बीटेक कर रहे हैं, तो इनका देख लेते हैं। देखिए इनको छियासी सौ तीस रुपया जो है वह कंपलसरी फी था, मतलब कॉलेज उनको लिया था पैसा, और इक्कीस सौ रुपये जो है उनको मेंटेनेंस फी दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। इनको दस हज़ार सात सौ तीस रुपया जो खाते में भेजा गया है। तो आपको जितना कॉलेज का फी स्ट्रक्चर्स बना है उस पर आपको डिपेंड करता है कि कितना पैसा जाएगा। अगर आपका फी स्ट्रक्चर बना है दो हज़ार का और कोई भी आपका दोस्त है उसका बना है एक हज़ार का, तो उसी के डिफरेंस से जो है पैसा दिया जाता है। जिनका फी स्ट्रक्चर ज़्यादा का होगा उनको ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो जितना आपका कॉलेज में खर्चा लगा है उसी के अकॉर्डिंग जो है पैसा भेजा जा रहा है। इसीलिए जो है हर एक स्टूडेंट का डिफरेंट डिफरेंट आ रहा है। और सेम कॉलेज के सेम कैटेगरी के स्टूडेंट को सेम पैसा जाएगा, ठीक है, यही डिफरेंस है। और जो भी एस सी एस सी है उनका उनका तो अलग ही कंडीशन है, एस सी वाले का तो उनका अलग ही पैसा दिया जा रहा है, चालीस परसेंट ही दिया जा रहा है अगर उनका अढ़ाई लाख तक इनकम है तो। यहाँ पे देखिए कोई आर डी एस कॉलेज मुजफ्फरपुर के स्टूडेंट है, उनको एक सौ तैंतालीस रुपया ही कंपलसरी फी लगा है और मेंटेनेंस फी जो है बिहार गवर्नमेंट सोलह सौ दी है, वो सत्रह सौ तैंतालीस रुपया जो खाते में भेजा गया है।
ठीक है, तो आप समझ गए क्या होता है मेंटेनेंस फ़ी और कैसे कैसे डिफरेंट डिफरेंट आ रहा है, आपके फ़ी स्ट्रक्चर पे डिपेंड करता है। ठीक है, अगर आपको Bihar post matric scholarship से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.